Yes, hey guys, welcome to the global world. So अभी जो हम लोगों ने जितना भी एनालिसिस किया है कि कितना क्या स्कोर आ रहा है, है ना, जैसे कि शिफ्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है, तो क्या-क्या चीज़ें आपको कवर करनी है और जितने भी स्टूडेंट जिनका अपकमिंग एग्जाम आने वाला है, क्या-क्या चीज़ें आपको देखनी है, शॉर्ट में एक समरी हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर सीडीपी से स्टार्ट करें, वन बाय वन करके छः ही सब्जेक्ट के बारे में हम लोग डिस्कस कर लेंगे, क्या-क्या चीज़ें पूछी गई थी और हमको कैसे कवर करना है, ठीक है। एनालिसिस तो आप सभी ने देख ही लिया होगा जो हम लोगों ने लाइव सेंटर से किया था कि किस तरीके से स्टूडेंट ने अपना फीडबैक दिया है। तो जितने भी स्टूडेंट्स हम लोगों ने वहाँ पर बातचीत करी है, तो एक एनालिसिस हमने किया है कि किस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे। तो यदि हम लोग सबसे पहले बात करें सीडीपी की, अच्छा प्लस वन मोर थिंग, यदि आप भी अपना फीडबैक हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप हमसे व्हाट्सअप कर सकते हैं eight double seven zero eight zero three eight four zero, right. इस पर व्हाट्सअप करके आप हमें फीडबैक प्रोवाइड कर सकते हैं। जिस भी तरीके से GLOBAL WORLD की क्लासेस हुई है, जो भी नोट्स आपको मिले हैं, क्या-क्या चीज़ें आपको वहाँ पर हेल्प करी है, कौन सा स्पेसिफिक सब्जेक्ट में आपको सबसे ज़्यादा हेल्प करी है, सब ज़रूर से अपना फीडबैक यहाँ पर दीजिएगा। स्टार्ट करें सीडीपी से, वृद्धि व विकास से हम लोग स्टार्ट करें। जैसे ही हमारा सिलेबस का चैप्टर वन होता है, यहीं से आपसे क्वेश्चन पूछे गए थे, बहुत बेसिक से क्वेश्चन यहाँ पर पूछे गए थे, देखने से ही आपका आंसर आ रहा था, राइट। तो वृद्धि और विकास से संबंधित कुछ क्वेश्चन यहाँ पर थे, ग्रोथ एंड रिलेटेड से थे, ग्रोथ और डेवलपमेंट से रिलेटेड। दूसरा क्वेश्चन आपका पूछा गया था हेरिडिटी, हेरिडिटी यानी कि आनुवांशिकता से रिलेटेड भी एक क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा गया था। वृद्धि और विकास वाला जो क्वेश्चन था ना, बिल्कुल बेसिक था कि वृद्धि और विकास में क्या संबंध है, दोनों अंतर संबंधित है, इस तरीके का एक क्वेश्चन यहाँ पर आपका बना था। देखते से ही इन दोनों ही क्वेश्चन का आपका आंसर आ गया होगा, क्योंकि आपने बहुत सारी प्रैक्टिस करी इन क्वेश्चन की। यदि आपने पच्चीस सौ क्वेश्चन की सीरीज ली तो स्टार्टिंग के जो एक सौ बारह या एक सौ तेरह क्वेश्चन है वो अकेले वृद्धि और विकास से ही है। इसी तरीके से आपका हेरिडिटी का भी एक बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन बना था, ठीक है। इसमें जो ग्रुप डिस्कशन होता है, जिसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं समूह चर्चा, यदि आपने प्रीवियस ईयर ग्रेड टू का पेपर लगाया है तो उसी से रिलेटेड क्वेश्चन जो है ग्रुप डिस्कशन से, समूह चर्चा से रिलेटेड क्वेश्चन दो से तीन यहाँ पर बने थे। लॉजिकल क्वेश्चन थे, देखकर आंसर आने वाले क्वेश्चन थे, मतलब एक अंडरस्टैंडिंग हो जाती है ना कि टीचर बनने के लिए क्या-क्या क्वालिटी हमारे अंदर होना चाहिए। उसी तरीके से क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था। तीन से चार क्वेश्चन जो है समूह चर्चा से रिलेटेड यहाँ पर थे, ठीक है। उसके बाद बात कर लेते हैं मूल्यांकन की। तो देखो जो मूल्यांकन का फीडबैक मिला है ना हम लोगों को स्टूडेंट से, वो कुछ इस तरीके का मिला है कि हर एक सब्जेक्ट की पेडागोजी में आपसे मूल्यांकन के बारे में पूछा गया था। किसी में बिल्कुल बेसिक मूल्यांकन क्या होता है ये पूछ लिया गया, किसी में कि एक बच्चा स्वतंत्र रूप से अपने विचारों को प्रदर्शित करता है तो वहाँ पर उसका किस प्रकार का मूल्यांकन हो रहा है या किस तरीके से किया जाता है, रेटिंग स्केल से वो अपने विचारों को अच्छे से प्रदर्शित कर पाएगा, या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि उसको यहाँ पर, अ, हम लोग एनेक्डोटल का प्रयोग करेंगे। मतलब इस तरीके से जितने भी आपने मूल्यांकन के टाइप पढ़े हैं ना, चाहे वो रेटिंग हो गया, एनेक्डोटल हो गया, कम्युलेटिव रिकॉर्ड हो गया, सारे के सारे आपको ऑप्शन में दिए गए थे, ठीक है। तो लॉजिकल क्वेश्चन था, इन सारे ही टाइप के बारे में यदि आपको पता था तो ईजीली आप इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। और इससे तीन से चार क्वेश्चन जो है अलग-अलग पेपर की पेडागोजी में आपसे पूछे गए हैं। ठीक है, तो मूल्यांकन वाला चैप्टर तो हो ही गया कि हर एक टॉपिक में आपको, हर एक सब्जेक्ट में आपको देखने को मिला है। ठीक है, एक आध क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आपका बैबलिंग से था। बैबलिंग का मतलब होता है बड़बड़ाना। बच्चा कौन सी स्टेज में बड़बड़ाहट उसकी स्टार्ट हो जाती है, बैबलिंग उसकी स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, तो ये भी आपका चैप्टर वन का क्वेश्चन हो गया। और ये फाइव मिनट सेशन में भी हमने बैबलिंग वाले को, बैबलिंग हो गया, क्राइम हो गया, टेलीग्राफिक स्पीच हो गया, जितने भी टाइप होते हैं बच्चे के डेवलपमेंट के, वो सारे हमने यहाँ पर कंप्लीट कर लिए थे। अच्छा, जो एक सबसे बड़ा डाउट आ रहा था, क्या परिभाषाएँ पूछी गई है? कोई परिभाषा अभी तक नहीं पूछी गई, अभी की शिफ्ट तक कोई परिभाषा नहीं पूछी गई है। एक क्वेश्चन आपका नोम चॉम्स्की का भाषा सिद्धांत वाला था। एक क्वेश्चन लॉजिकल था कि बच्चा स्वतंत्र रूप से कुछ इस तरीके का था कि बच्चे को स्वतंत्र अध्ययन करने के लिए किसने जोर दिया है, तो उसमें ऑप्शन आपके स्किनर थे, फ्रॉबेल थे, है ना, और जिन पियाजे थे। तो डायरेक्टली सिद्धांत वाले क्वेश्चन ना पूछते हुए लॉजिकल क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछे गए हैं। अच्छा, तो ये लॉजिक जो है हमारे कहाँ से क्रिएट होते हैं, जब हम लोग बहुत सारी प्रैक्टिस कर लेते हैं, लाइक ग्रेड टू ग्रेड वन के पेपर आपने लगा लिए, तो इतनी अंडरस्टैंडिंग हमारी बन जाती है कि किसका सिद्धांत यहाँ पर क्या कहता है। ठीक है, तो ये कुछ इस तरीके के क्वेश्चन जो है आपका सीडीपी में पूछा गया था। सेकंड जो सेकंड जो है हमारा हिंदी, राइट, हिंदी की बात कर लेते हैं। हिंदी में ऑलमोस्ट तो सब कुछ हम लोग बोल सकते हैं ईजी ही था, लेकिन एक आध जो पद्य का क्वेश्चन था उसमें थोड़ा सा आपको रचना पूछ ली गई थी, मतलब एक पूरा पद्य दिया गया था, है ना, पोयम थी वो, एक पोयम यहाँ पर दी गई थी और लिखा था कि ये पोयम किसने लिखी है, तो उसमें सुभद्रा कुमारी चौहान, महादेवी वर्मा, इस तरीके से आपके सामने ऑप्शन थे। ठीक है, और यहाँ पर एक गद्य वाला भी था, है ना, पंद्रह नंबर में वही पद्य और गद्य कंप्लीट करना था। तो गद्य की जो बात हम लोगों ने करी है, गद्य में ही आपसे थोड़ा सा डिटेल यहाँ पर पूछ लिया गया था, लाइक यहाँ पर किस छंद का प्रयोग किया गया है, ठीक है, एक अलंकार आपसे यहाँ पर पूछ लिया गया था। ठीक है, तो थोड़ा सा ग्रामर को ही किसने कनेक्ट कर लिया है, गद्य ने यहाँ पर कनेक्ट कर लिया है। गद्य बहुत ही आसान था, साहित्य लेवल का नहीं था जिसको पढ़कर समझना पड़े, देखने से ही आपको नॉर्मल समझ में आ रहा था। ठीक है, यहाँ पर हो गया। और छंद में रोला छंद आपसे पूछा गया था। ठीक है, तो आप चाहें तो एक बार से थोड़ा छंद के टाइप देख सकते हैं। तो गद्य बिल्कुल इजी था और शिक्षण शास्त्र तो बहुत हम लोग बोल सकते हैं बहुत ही आसान रहा है। शिक्षण शास्त्र में यदि आप देखेंगे तो पूरा का पूरा टीचिंग एप्टीट्यूड के ऊपर बेस्ड था। टीचिंग एप्टीट्यूड क्या होता है? टीचिंग एप्टीट्यूड, यदि आप एक टीचर हैं, अगर आपके सामने ऐसी सिचुएशन परिस्थिति क्रिएट होती है, बनती है, तो आप क्या करेंगे, अगर आप ये कर रहे हैं तो इसका रिस्पॉन्स, इसका परिणाम क्या होगा, ऐसे लॉजिकल क्वेश्चंस होते हैं ना जो हमारी सिर्फ समझ पर बेस्ड होते हैं। कुछ इस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में यहाँ पर आपसे पूछे गए थे। ठीक है, एक एक क्वेश्चन आपका गद्य विधा का यहाँ पर पूछा गया था, है ना, कि गद्य का जो पहला, गद्य विधा की जो शुरुआत होती है उसमें सबसे पहला स्टेप क्या होता है। ठीक है, तो इस तरीके के क्वेश्चन आपसे बने। लाइक आपने जब टेस्ट पेपर लगाया होगा तो हमने पूछा था कि गद्य को शुरू करने से पहले आपको किस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, इस तरीके के क्वेश्चन आपके बने हुए हैं। ठीक है, तो सेकंड आपका हिंदी यहाँ पर कंप्लीट हो गया। थर्ड बात कर ले मैथ्स की, तो जितना फीडबैक अभी तक हम लोगों ने लिया है उससे ये चीज़ पता चली कि आज का जो सबसे ईजी वाला जो पार्ट था वो था आपका मैथ्स, यानी कि स्टार्टिंग के पंद्रह क्वेश्चन जो मैथ्स के आते हैं उसमें से दस क्वेश्चन विदाउट पेन पेपर आप कंप्लीट कर सकते थे।
क्योंकि क्वेश्चन आपके बने स्थानीय मान से, प्लेस वैल्यू से, जाति मान, फेस वैल्यू, मतलब बिल्कुल बेसिक क्लास फिफ्थ तक जो बच्चे बेसिक पढ़ते हैं ना, बिल्कुल वही सारी चीज़ें थी। बहुत ही ज़्यादा नाइन्थ टेंथ का पढ़ने का या एट्थ वाली पढ़ने की आपको नीड नहीं थी। क्वेश्चन में कुछ आपको यहाँ पर बता देती हूँ। दशमलव भिन्न वाले तीन क्वेश्चन थे। एक क्वेश्चन आप ये मान लीजिए स्थानीय मान वाला होगा, है ना। दशमलव भिन्न वाले स्टूडेंट्स ने बताया कि दो से तीन क्वेश्चन थे, है ना। एक कन्वर्जन वाला क्वेश्चन था, मीटर सेंटीमीटर कन्वर्जन वाली चीज़ें होती है ना, वो एक कन्वर्जन वाला क्वेश्चन था, तो कन्वर्जन सारे क्लियर कर लेना। इसमें सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन फंसे हैं ना, वो विभाज्यता के नियम से, डिविजिबिलिटी जो रूल होता है ना, उससे फंसे हैं। लाइक कोई भी एक नंबर आपको दे दिया होगा पाँच छः सात आठ नौ, इसको तीन से डिवाइड करेंगे, है ना। इस तरीके से जो डिविजिबिलिटी रूल आते हैं ना कि कौन सा तीन से कम्प्लीटली डिविजिबल होगा, कौन सा ग्यारह से कम्प्लीटली डिविजिबल होगा, है ना। तो ये सारे कुछ नियम होते हैं, तो वहीं से रिलेटेड आपके दो से तीन क्वेश्चन आए हैं। स्टूडेंट ने कुछ चार बताए हैं, हम लोग दो से तीन एक अप्रोक्स मानकर चल रहे हैं। दो से तीन क्वेश्चन आपके विभाज्यता नियम के आ गए होंगे, है ना। एक से दो या दो से तीन क्वेश्चन हम लोग परसेंटेज के मान सकते हैं, क्योंकि परसेंटेज के क्वेश्चन थे। चाहे आप मिक्सचर एंड एलिगेशन देखें, है ना, उसके अंदर भी आपको परसेंटेज वाला ही दिया गया था, एक नॉर्मल परसेंटेज वाला क्वेश्चन था। एक आपका रेशियो वाला बताया है स्टूडेंट ने कि एक क्वेश्चन जो है आपका अनुपात वाला यहाँ पर था, ठीक है। एक क्वेश्चन कुछ इस तरीके का था, यदि वर्ग का विकर्ण एक सेंटीमीटर है तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा, कुछ इस तरीके का क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया था, है ना। एक तार को जो है स्क्वायर में वर्ग में बांटा जाता है, फिर उसी को सर्कल बना दिया जाता है, तो इस तरीके का कुछ क्वेश्चन था, तो वो बिल्कुल बेसिक था। बस आपको एक सर्कल मतलब कि एक जो वृत्त होता है उसका क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, है ना। एक जो वर्ग होता है उसका क्षेत्रफल क्या होता है, है ना, ए स्क्वायर। तो इसी तरीके से उसको कन्वर्ट करके आपको आंसर देना था, तो ये बिल्कुल बेसिक हो गया। और यदि शिक्षण शास्त्र की बात करें तो पंद्रह नंबर बिल्कुल ईजी थे, बहुत ही ज़्यादा इतिहास यहाँ पर नहीं पूछा, जैसे हम लोग इतिहास पढ़ रहे थे ना कि गणित का ये वाला बुक किसने लिखा है या फिर शून्य का आविष्कार किसने किया है, यूक्लिड की ज्यामिति, तो अभी तक जो शिफ्ट हुई है उसमें ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आया, बट स्टिल आप सारी चीज़ें पढ़कर रखना, क्योंकि हर बार ऐसा होगा शिफ्ट में आपको कुछ ना कुछ नया देखने को मिलेगा, क्योंकि ये लेवल ठीक था, इससे और एडवांस लेवल आपको आगे देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो अभी तक जो शिफ्ट हुई उसका एनालिसिस हमने किया। मैथ्स बिल्कुल ईजी था, हिंदी हम लोगों ने देख लिया, सीडीपी हो गया। उसके बाद हम लोग डायरेक्टली आ जाते हैं EVS के ऊपर। देखो EVS थोड़ा टफ गया है क्योंकि इसमें जो मेजर जो क्वेश्चन पूछे हैं ना वो satellite से पूछे, मतलब पूरा का पूरा आप बोल रहे हैं पाँच से छः क्वेश्चन कंटिन्यू satellite के ऊपर आ गए थे। satellite से ऐसे क्वेश्चन बने कि जो आर्यभट्ट satellite है उसका वज़न कितना था, तीन सौ साठ के जी इस तरीके से, है ना, इसकी वेलोसिटी क्या थी। फिर एक क्वेश्चन मैच दी कॉलम करके कुछ इस तरीके से आया था, जो रोहिणी satellite है ना, उसका रोहिणी के चार भाग गए हैं, है ना, रोहिणी, तो उसमें से कौन सा सफल हुआ है कौन सा असफल हुआ है, तो कुछ इस तरीके से चार स्टेटमेंट आपके सामने थे और चार ऑप्शन आपके सामने थे। तो चार स्टेटमेंट कुछ इस तरीके से होंगे। अगर रोहिणी वाला क्वेश्चन आए तो रोहिणी प्रौद्योगिकी satellite, रोहिणी प्रौद्योगिकी पैलोड, वन, ठीक है, फिर दूसरा स्टेटमेंट होगा आर एस वन, तीसरा statement R S D one होगा, क्योंकि जो satellite के चार टाइप है वो मैं यहाँ पर आपको लिख देती हूँ, और अगला वाला था आर एस डी टू। अब आपके सामने ऑप्शन ना कुछ इस तरीके से रखे गए थे, ये आपका ए बी सी और डी है ना। ए और बी जो है सफल हुए हैं, बी और सी सफल हुए हैं, all A B C D जो है यहाँ पर सफल हुए हैं या चारों असफल हुए हैं। कुछ इस तरीके का स्टेटमेंट होगा जैसा स्टूडेंट ने बताया। तो उसमें हमें ये बताना था कि कौन सा यहाँ पर सक्सेसफुल हुआ है। तो हम लोग बोल सकते हैं आर एस वन यहाँ पर सक्सेसफुल हो गया था और आर एस डी टू यहाँ पर सक्सेसफुल हुआ है। दो सक्सेसफुल हुए हैं, मतलब दो सफलतापूर्वक अपनी कक्षा में प्रवेश कर चुके हैं। जो हम लोग बोलें आर एस डी वन था ना, वो आठ दिन तक रुका और फिर वो असफल हो गया, मतलब वहाँ से जो पिक्चर कलेक्ट करनी थी वो हम लोग यहाँ पर नहीं कर पाए। तो जो बेसिकली सफल हुआ है आर एस वन सफल हुआ है और आर एस डी टू यहाँ पर सफल हुआ है। तो ये रोहिणी का थोड़ा एडवांस इन्होंने यहाँ पर पूछ लिया था, ठीक है। ये एक टाइप हो गया। और टाइप की यदि हम लोग बात करें और कौन से क्वेश्चन आए थे, क्वेश्चन हमने काफ़ी कलेक्ट किया, स्टूडेंट ने काफ़ी अपना फीडबैक यहाँ पर दिया है, है ना। तो जो फीडबैक हमें यहाँ पर मिला है उसमें कुछ इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछे गए थे, लाइक कुछ फुल फॉर्म यहाँ पर पूछ लिए थे। satellite स्टेशन के बारे में पूछा गया था, कौन सा satellite स्टेशन कहाँ पर है, जैसे थुम्बा satellite स्टेशन है तो इसका फुल फॉर्म पूछा था, जो कि कहाँ पर स्थित है, केरल के अंदर स्थित है। एक आध और फुल फॉर्म यहाँ पर पूछा गया था, जैसे कि Indian National Committee for Space Research, है ना, इसका जो शॉर्ट फॉर्म है I N S C O S P R करके, तो इसका फुल फॉर्म आपसे यहाँ पर पूछ लिया था। तो कुछ क्वेश्चन आपके फुल फॉर्म वाले हो गए, कुछ क्वेश्चन कितने सक्सेसफुल हुए कितने अनसक्सेसफुल हुए, ये वाली चीज़ें हो गई। satellite स्टेशन से आपके क्वेश्चन हो गए, ठीक है। आर्यभट्ट का जो कक्षीय काल, जो आर्यभट्ट हमने भेजी थी उसका जीवन काल कितने का था, वो क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। एक चांगपा जनजाति के बारे में आपसे पूछा गया था, ठीक है। और जो भेड़ बकरियां जहाँ निवास करते हैं, जिनको भेजा जाता है, उनको कहाँ रखा जाता है, तो एक रेबो वाला आपसे आवास वाला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से EVS के क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछे गए हैं, ठीक है। रोहिणी वाला मैंने आपको बता दिया, रोहिणी वाला कुछ लॉजिकल तरीके से यहाँ पर पूछा गया था, ओके। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। वैसे ये शिफ्ट में ये पूछा गया, आगे की ओर शिफ्ट में हम लोग आपको फीडबैक देते रहेंगे कि किस किस तरीके से। एक क्वेश्चन आपका इकोलॉजी का था कि पारिस्थितिकी में जितनी भी मानव गतिविधियाँ हो रही है, जितनी भी ह्यूमन एक्टिविटीज़ हो रही है, उसका क्या प्रभाव पड़ रहा है, वो बिल्कुल लॉजिकल, बिल्कुल बोल सकते हैं बेसिक सा क्वेश्चन था, देखने से आपको अपनी अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पर आप उसका आंसर कर सकते थे। मानव गतिकी का क्या प्रभाव पड़ रहा है हमारे पारिस्थितिकी के ऊपर, है ना, ये क्वेश्चन था। और इस शिफ्ट में रोग से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं था, कोई भी रोग से रिलेटेड, विटामिन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन यहाँ पर नहीं पूछा गया था, ठीक है। अब आ जाते हैं इंग्लिश के ऊपर और संस्कृत के ऊपर, वन बाय वन करके डिस्कस कर लेते हैं। दोनों ही जो सेकंड लैंग्वेज थी, इन्होंने बोल सकते हैं कि थोड़ा सा ग्रामर इन्होंने पूछ लिया है। इंग्लिश की यदि बात करें तो हमको पता था पंद्रह प्लस पंद्रह होता है, है ना। तो इन्होंने यहाँ पर अट्ठारह उन्नीस क्वेश्चन कुछ इस तरीके से पूछ लिए थे। इन्होंने जो शिक्षण शास्त्र है ना उसको बेसिक कर दिया और काफ़ी कम क्वेश्चन पूछे। संस्कृत में आपसे ग्रामर पूछा गया है, ग्रामर की यदि बात करें तो चतुर्थी विभक्ति, कुछ स्टूडेंट ने बताया कि चतुर्थी विभक्ति का कुछ क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, कुछ क्वेश्चन जो है आपके ग्रामर से रिलेटेड यहाँ पर इन्होंने पूछ लिए थे। इंग्लिश में यदि बात करें तो इंग्लिश में जो आपका आरसी दिया हुआ था ना, आरसी आपका लॉर्ड कृष्णा, जो भगवान कृष्णा जी है ना, उनसे कनेक्टेड था कि उनका पूरा जीवन काल वो मथुरा गए, इस तरीके का आरसी था। तो आपको देखो भगवान के बारे में पता ही है, भगवान कृष्ण के बारे में पता ही है, तो वो आरसी आपके लिए पढ़ना बहुत आसान हो गया होगा क्योंकि आपको पता था कि उनके जीवन में उनके साथ क्या-क्या घटनाएँ हुई थी, वो मथुरा कैसे गए, वो सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये बहुत ईजी था, लेकिन इसमें कुछ आपसे वॉकेब वगैरह एक आधा पूछ लिया गया था। एक क्वेश्चन आपका एडजेक्टिव का बन गया था, एक क्वेश्चन आपका एडवर्ब का बन गया था। इसी तरीके से आपका पोयम भी था। पोयम लिटिल बिट कॉम्प्लिकेटेड हम लोग इंग्लिश में बोल सकते हैं क्योंकि इसमें पूछे गए थे, है ना, उसका मेन आइडिया क्या था वो पहचानना आपको यहाँ पर था। तो ये इंग्लिश का कुछ इस तरीके से पूछा गया है। एडजेक्टिव एडवर्ब यहाँ पर पूछा गया, मतलब थोड़ा ग्रामर है। अगर पंद्रह उन्होंने बोला था कि अनसीन पैसेज में करेंगे तो उसके अलावा भी उन्होंने दो से तीन क्वेश्चन यहाँ पर ग्रामर से पूछे, बट वो देखने से आपसे बन जाएंगे, वो इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं रहेगा, है ना, जितना आपको EVS लग रहा है ना, क्योंकि EVS में मोस्टली क्वेश्चन आपके satellite के बने। और संस्कृत की यदि स्पेसिफिक बात कर ले तो संस्कृत में आपको थोड़ा सा ग्रामर के ऊपर ध्यान देना, और ग्रामर बहुत एडवांस नहीं है कि आपको साहित्य में जाना है, बेसिक है ना, बेसिक ग्रामर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, ठीक है। तो वो कोई आपको यहाँ पर दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो संस्कृत बेसिक वाला आप लोग कर लेना। और इसका जो शिक्षण शास्त्र था ना वो भी बहुत आसान था, पंद्रह गद्य पद्य तो इन्होंने लिया ही है, उसके अलावा एक दो क्वेश्चन और ग्रामर के एक्स्ट्रा इसमें पूछे गए थे, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा हमने फीडबैक जो भी स्टूडेंट का अभी तक लिया है वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। इसके अलावा आपको और कुछ चीज़ याद आ रही हो जो आपने पेपर दिया है कि इसमें ये भी था, तो ज़रूर से आप हमसे शेयर करिए, है ना। हम लोग स्टूडेंट तक पहुँचाएंगे क्योंकि अभी हमें अदर स्टूडेंट जिनका एग्ज़ाम है उनकी भी हेल्प करना है ताकि एक आइडिया हो जाए कि किस तरीके का पैटर्न आ रहा है, ठीक है। और फीडबैक ज़रूर से दीजिएगा कैसा क्या रहा एग्ज़ाम, कैसे क्या रहा, GLOBAL WORLD ने कैसे आपको हेल्प किया, है ना। और सीडीपी में यदि आपने two five double zero question series लगा रखी है ना तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, सारी की सारी चीज़ें वहीं से आ रही है, क्योंकि वो पच्चीस सौ क्वेश्चन करते करते हमारी अंडरस्टैंडिंग ऐसी बन जाती है कि फिर हमारे सामने कोई भी क्वेश्चन आएगा ईजीली आप उसको क्रैक कर पाएंगे। क्योंकि डायरेक्टली इन्होंने सिद्धांत वाले क्वेश्चन नहीं पूछे हैं कि कौन सा मनोवैज्ञानिक ने कौन सा सिद्धांत दिया, वो क्वेश्चन यहाँ पर नहीं है। जस्ट एक लॉजिकल क्वेश्चन पूछा है कि ये बात इन मनोवैज्ञानिकों में से किसने करी है, है ना। तो बस वो हमें समझना है और आंसर करना है, ओके। तो सेशन को यहीं ओवर करें, मिलेंगे नेक्स्ट शिफ्ट के एनालिसिस के साथ। Thanks for watching.